हेलो एवरीवन, तो यहाँ पर हम आ गए हैं सेकेंड पार्ट में इस सेक्शन के, जहाँ पर हम देखेंगे कि फंक्शंस को एक्सप्रेशन में किस तरह से लिखते हैं। तो अभी हम चलते हैं बोर्ड पर और वहाँ पर इसका एग्जाम्पल देखते हैं, then इसको सॉल्व करेंगे हम लोग DartPad के एडिटर पर।
हेलो एवरीवन, तो यहाँ पर हम आ गए सेक्शन 6 के सेकेंड पार्ट में, जहाँ पर हम लोग देखेंगे कि फंक्शन को एक्सप्रेशन में किस तरह से लिखते हैं। तो यहाँ पर अभी आपके पास क्या एग्जांपल है, वॉइड में लिखा मैंने एरिया रेक्ट करके एक फंक्शन को कॉल किया, तो क्या होगा, यहाँ पर आ जाएगा एरिया रेक्ट, जिसमें हमारे पास पैरामीटर है एल एक पैरामीटर है और एक बी पैरामीटर है, तो दोनों में वैल्यू आएगा तो दोनों का मल्टीप्लाई होकर ए में चला जाएगा और एक वैल्यू प्रिंट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर मुझे पैरामीटर पास करना पड़ेगा, समझ लो 2 और 3 पास कर दिया मैंने, तो क्या चला जाएगा 2 एंड 3 यहाँ पर चला जाएगा और 2 एंड 3 मल्टीप्लाई होकर 6 इसमें आ जाएगा और यहाँ पर 6 प्रिंट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर भी एक्सप्रेशन, फंक्शन को एक्सप्रेशन में मुझे लिखना है, अगर कोई भी फंक्शन को एक्सप्रेशन में लिखना है तो कभी भी जो भी फंक्शन के अंदर कोड होगा ना, तो वो सिंगल लाइन होना चाहिए, सिंगल लाइन ही होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे दो लाइन है मेरे पास, तो मुझे इसको एक लाइन में बदलना पड़ेगा। तो एक लाइन में सिंपल में बदल सकता हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर L into B है, L into B कितना हो जाएगा 2 इंटू 3 6, तो इसके अंदर 6 गया और 6 यहाँ पर प्रिंट हुआ। तो इससे अच्छा मेरा जो दो लाइन है इसको मैं एक लाइन बना सकता हूँ। कैसे? प्रिंट इसको L into B यहीं पे अगर मैं कर दूँ और ये लाइन हटा दूँ, ओके, तो अभी भी बात वही है। ओके, तो क्या किया हमने, L into B था उसको A में पुट किए थे, उससे अच्छा हम क्या करते L into B को डायरेक्टली प्रिंट कर देते। तो हमने डायरेक्टली प्रिंट कर दिया इसको, सिंगल लाइन हो गया, एक्सप्रेशन है। तो इसको अभी हम लोग एक्सप्रेशन में कैसे बदलेंगे? एक्सप्रेशन में बदलने के लिए हम लोग यूज करते हैं fat arrow notation. Fat arrow इसको बोलते हैं, इक्वल टू और एक ग्रेटर देन का साइन, तो इसको बोलते हैं हम लोग फैट एरो। फैट एरो से हम लोग फंक्शन को एक्सप्रेशन में बदल सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे फंक्शन था तो करली ब्रैकेट हटा देंगे, तो हम फंक्शन तो इसको मैं छोटा सा लिख देता हूँ थोड़ा। ओके, वॉइड एरिया रेक्ट जो था वही लिख रहा हूँ वापस से मैं, एरिया रेक्ट int L था एंड int b था, इसको हम लोग अभी करली ब्रैकेट हटा देंगे और इक्वल टू और ग्रेटर देन का साइन डाल के ये वाला वैल्यू यहाँ पर हम लोग एक्सप्रेशन को यहाँ पर हम लोग लिख देंगे इस तरह से। तो ये पार्ट पूरा हट गया। ओके, तो देखो पूरा इतना बड़ा जो कोड था उसको हम लोग ने सिंगल लाइन में ही लिख दिया। तो सिंगल लाइन को हम लोग लिख देते हैं तो उसको भी बोलते हैं हम लोग फंक्शन को एक्सप्रेशन में लिख दिया हम लोग ने, किस तरह से, यूजिंग फैट एरो नोटेशन। तो अभी देखो वही बात हो गया, अभी मेन मेथड में आएगा रेक्ट, एरिया रेक्ट कॉल हुआ 2 3, तो आ जाएगा इस फंक्शन में, और यहाँ पर क्या प्रिंट करना है उसको directly print L into B, जो भी वैल्यू रहेगा 6 वो प्रिंट हो जाएगा, 2 इंटू 3 का 6, तो 6 प्रिंट होगा। ओके, ये तो रही बात वॉइड फंक्शन की। अभी आप बोलोगे int में क्या करेंगे हम लोग, int में क्या करेंगे, तो मैं एक और फंक्शन यहाँ पे ले लेता हूँ, स्क्वायर ले लेता हूँ नंबर का। ओके, स्क्वायर, नंबर का स्क्वायर ले लेते हैं, स्क्वायर करके एक नाम दे दिया फंक्शन का, और मैं यहाँ पर पास कर देता हूँ 4। ओके, 4 पास कर दिया तो 4 का स्क्वायर क्या होता है 16, 4 का स्क्वायर होता है 16। लेकिन यहाँ पर मुझे int करके एक लेना है, int फंक्शन ले लिया मैंने, int फंक्शन, उसके आगे मैं लिखूंगा फंक्शन का नाम स्क्वायर, और यहाँ पर पास हुआ हमारा वैल्यू कोई भी एक ए ले लेता हूँ मैं। ओके, तो अभी इसमें क्या आने वाला है, ऐसा आएगा रिटर्न बी कर देता हूँ और a into a equal to b, इस तरह से मतलब स्क्वायर होगा। देखो क्या होगा यहाँ पे, वॉइड में लिखा मैंने स्क्वायर 4, तो 4 का वैल्यू कहाँ चला जाएगा, ए में चला जाएगा, और 4 इंटू 4 क्या होता है 16, 16 बी में चला जाएगा, और रिटर्न मुझे बी करना है, मतलब 16 को रिटर्न करना है। तो ये जहाँ से भी फंक्शन कॉल हुआ है वहां पर 16 रिटर्न हो जाएगा, इसके प्लेस पे 16 आ जाएगा, और इसको मुझे इधर वेरिएबल में असाइन करना पड़ेगा, तो मैं असाइन कर देता हूँ एल में। ओके, तो एल में असाइन कर दिए और इसको प्रिंट कर देते हैं हम लोग। ओके, एल नहीं तो एस ले लो, स्क्वायर नंबर। ओके, तो एस को प्रिंट कर दिया हम लोग ने और इसको क्लोज कर दिए मेन फंक्शन को। ओके, तो इस तरह से काम होगा मेरा कैसा स्क्वायर फंक्शन का। लेकिन अभी मैं ये इंट फंक्शन है इसको एक्सप्रेशन में कैसे बदलूं, तो एक्सप्रेशन में बदलने के लिए मैंने आपको बोला है कि डायरेक्टली ये दोनों को एक ही लाइन में करना पड़ेगा। तो एक लाइन में करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, ये वाला पार्ट में हटा देता हूँ डायरेक्टली। ओके, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा a into a, return कर दूंगा। और कभी भी एक्सप्रेशन में जब बदलते हो तो करली ब्रैकेट हट जाता है, तो मैं करली ब्रैकेट भी हटा देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा फैट एरो और यहाँ पे मैं लिखूंगा रिटर्न a into a। तो इस तरह से आपने रिटर्न करा दिया, ये लाइन को भी आप रफ कर दोगे। ओके, तो ये अब रिटर्न हो जाएगा जो भी वैल्यू रहेगा। अभी यहाँ पर क्या आएगा स्क्वायर 4, तो ये कहाँ जाएगा यहाँ पर 4, और इसको रिटर्न क्या करना है a into a, 4 into 4, 16 को रिटर्न कर देना जहाँ पे भी कॉल होगा। तो यहाँ पर 16 आ जाएगा और 16 को एस में पुट कर दिया और प्रिंट एस कर दिया। ओके, लेकिन अभी इसमें जैसे हमने वॉइड में हमने करली ब्रैकेट को हटा दिया पूरी तरह से, तो अभी इंट में आपको याद रखना है कि आप ये जो रिटर्न है इसको नहीं लिखोगे। ओके, तो रिटर्न को आपको नहीं लिखना है, तो ये ऑटोमेटिकली समझ जाएगा कि भाई ये रिटर्न ही करना है। ओके, तो इसको लिखने की जरूरत नहीं है, हमें रिटर्न को लिखने की जरूरत नहीं होती है एक्सप्रेशन में। ओके, तो अभी ऑटोमेटिकली ये समझ जाएगा कि ये इंट टाइप का, तो इसको रिटर्न ही करना है, तो ये 16 को रिटर्न कर देगा जहां से भी कॉल हुआ है, तो बाकी वैसे ही हो जाएगा काम। तो अभी चलते हैं हम लोग DartPad के एडिटर पर और इसका भी एग्जांपल देखते हैं, इसका भी एग्जांपल देखते हैं, दोनों का एग्जांपल देखते हैं फिर।
एवरीवन, तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि फंक्शन को एक्सप्रेशन में किस तरह से लिखते हैं और फिर शॉर्ट हैंड सिंटेक्स क्या होता है और फैट एरो क्या होता है, वो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो एग्जाम्पल मैंने ये जो पिछले वीडियो का एग्जाम्पल था वही एग्जाम्पल को लिया है और यहाँ पर मैं कवर करूँगा। ओके, जो फंक्शंस को एक्सप्रेशन में किस तरह से लिखना है। तो सबसे सिंपल तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है इसमें कि फंक्शन को एक्सप्रेशन में लिखने के लिए कि फंक्शन जो भी आप लिखोगे उसमें जितने भी लाइन होंगे वो सिर्फ एक लाइन ही होना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे मेरे पास 2 लाइन है, अगर 3 लाइन होगा, 10 लाइन होगा, तो आपको उस कोड को एक लाइन में ही लिखना पड़ेगा, तभी आप एक्सप्रेशन में उसको बदल सकते हैं। ओके, सिंगल लाइन एक्सप्रेशन में आपको बदलना पड़ेगा पहले। जैसे यहाँ पर आपने L का वैल्यू लिया, B का वैल्यू लिया, और यहाँ पर L into B होके A में गया, L into B होके A में गया जैसे, और A को आपने प्रिंट किया। तो मैं क्या करूँगा, इस 2 लाइन का वेस्टेज हो रहा है, इसको एक लाइन में कर सकता हूँ। कैसे, या मैं A को यहाँ पे A को प्रिंट करने से अच्छा मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली L into B को प्रिंट कर देता हूँ ना यहाँ पर। ओके, और यहाँ पर ब्रैकेट डाल देता हूँ कि दोनों के पास जाए। ओके, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, A को प्रिंट करने से अच्छा मैंने क्या कर दिया, डायरेक्टली L into B को प्रिंट कर दिया। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है सिंगल लाइन हो गया ये। ओके, तो यहाँ पर भी अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर भी जो मैं P में इसको वैल्यू पुट किया हूँ और फिर P को मैंने रिटर्न किया है, तो इससे अच्छा मैं क्या करता हूँ, ये P variable को हटा देता हूँ। ओके, और डायरेक्टली यहाँ पर मैं रिटर्न कर देता हूँ इसको। ओके, P के जगह पे डायरेक्टली मैं उसको रिटर्न कर सकता हूँ डायरेक्टली, बात वही हो जाएगा। इसमें भी अब एक ही लाइन बचा और इसमें भी एक ही लाइन बचा। ओके, तो अभी मैं इसको एक्सप्रेशन में किस तरह से बदलना है, अगर वॉइड टाइप का आपका होता है, अगर फंक्शन वॉइड टाइप का होता है तो आपको करली ब्रैकेट हटा देना है। ओके, करली ब्रैकेट हटा देना है और इसको सिंगल लाइन में लेके आना है। जो भी फंक्शन आपको लिखना है, अभी आपको लिखना है equal to and greater than का साइन, इसको हम लोग बोलते हैं फैट एरो। तो ये जो दिखता है इक्वल टू और ग्रेटर देन, इसको बोलते हैं हम लोग फैट एरो। और आपका ये फंक्शन हो गया सेम जो आपने पहले फंक्शन लिखा था और जो अब आपने एक लाइन में लिखा है, इसको हम लोग बोलते हैं फंक्शन को एक्सप्रेशन में बदलना। ओके, तो अब ये सेम ही काम करेगा, कोई डिफरेंस नहीं होगा। रन करके हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। ओके, तो इसको मैं अभी फ़िलहाल के लिए, ओके, तो सेम ही चीज़ आया आपका, कोई डिफरेंस नहीं आया। Area of rectangle L into B यहाँ पर 20 प्रिंट हो गया। तो अब ये रही बात वॉइड की। अब आपको मैं इसको बताता हूँ यहाँ पर एक्सप्रेशन में बदलना। आपने इसको भी सिंगल लाइन कर दिया, अब इसमें भी करली ब्रैकेट में हटा दूंगा ये वाले फंक्शन में int में, और इसको भी एक ही लाइन में लेके आऊँगा। जब मैं देखो यहाँ पर लेके आया और इक्वल टू और एक ग्रेटर देन का साइन डाले, लेकिन यहाँ पर एरर शो कर रहा है कि भाई रिटर्न टाइप है जो, उसको हम लोग को रिमूव कर दो, रिमूव कर दो, तो रिमूव कर दिए। तो एक्सप्रेशन में कभी भी आप बदलोगे, अगर वो int टाइप का है तो आपको रिटर्न लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे हमने वॉइड टाइप में करली ब्रैकेट हटा दिए, यहाँ पर आपको करली ब्रैकेट के साथ रिटर्न को भी हटाना पड़ेगा। तो आपने इस फंक्शन को भी एक सिंगल लाइन में लिख दिया। ओके, तो सिंगल लाइन में लिखने को ही हम लोग बोलते हैं फंक्शन को एक्सप्रेशन में बदलना, और इसी को हम लोग बोलते हैं शॉर्ट हैंड सिंटेक्स बोलते हैं कि ये शॉर्ट हो जाता है थोड़ा सिंटेक्स। ओके, और फैट एरो क्या था, ये होता है फैट एरो नोटेशन। तो इस तरह आप कोई भी फंक्शन को एक्सप्रेशन में बदल सकते हो। तो इसको रन करके हम लोग देख लेते हैं कि क्या आएगा आंसर। सेम आएगा, कोई डिफरेंस नहीं होगा दोनों में।
तो यहाँ पर आ गया सेम आंसर। ओके, तो इससे क्या पता चल रहा है हमें कि कोड को छोटा भी कर सकते हैं हम लोग एक्सप्रेशन के थ्रू, कि ज़्यादा बड़ा ना दिखे। ओके, तो ये यूज़ होता है फंक्शन का एक्सप्रेशन में बदलने का। अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जाएंगे जहाँ पर देखेंगे टाइप्स ऑफ पैरामीटर देखेंगे, ऑप्शनल पोजिशनल पैरामीटर क्या होता है, फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे ऑप्शनल नेम पैरामीटर क्या होता है, और उसके बाद देखेंगे हम लोग ऑप्शनल डिफ़ॉल्ट पैरामीटर क्या होता है। ओके, और ये सारे कोड जो भी मैं करता हूँ यहाँ पर, वो आपको सारे कोड गिटहब पे मैं पुट कर देता हूँ और आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा जहाँ से आप कोड को देख सकते हो पूरा। ओके।